हेलो फ्रेंड स्वागत है आप सभी के अपने योट्यूब चैनल में तो दोस्तो इस वीडियो में आप से बात करने वाला हूँ एक सरकारी कमपणी के बारे में लेकिन इस कमपणी में दोस्तो काफी अच्छा बहतरीन एक इंपोर्टन चीज होने वाला है ये सरकारी कमपणी बनाएगी 5G नेटवर्क जी हाँ दोस्तों फ्यूचर ओफ इंडिया 5G नेटवर्क अगली एक से देड़ साल में इंप्लिमेंट होने की कोशिश की जा रही है रिल्यांस की तरफ से भी कहा गया है इसके साथ साथ एस्टेल लाइट टेकनोलोजी टेक महिंदरा सब लोग मिलके काम कर रहे हैं और साथ में इक्वेमेंट सप्लाइ करें की ये सरकारी कमपणी और इसके भी डेली चार्ट में आग लग चुकी है इस company के चार्ट में और ये एक super swing trade शावित हो सकता है तो वीडियो एक information के लिए है दोस्तों तो completely देखिएगा अपने निवे से पहले research भी जरूर किजेगा लेकिन यहाँ पे अच्छा opportunity है मुझे उमीद है आपको जरूर पसंद आएगा और दोस्तों आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किये हैं तो चैनल को subscribe कर ले और bell icon को all notification कर ले ताकि stock market से related मज़ेदार वीडियो हर रोज मिलते रहे चलिए दोस्तों देखते हैं इस company के तो current price चल रहा है 125 रुपिये के आसपास 52 weeks से थोड़ा सा high से थोड़ा ही दूर है और इस announcement से stock में काफी अच्छा move देखने को मिल रहा है market cap है 11,500 करोड का तो mid cap stock ये है book value है 25 का तो price to book value आए लगेगा तो लगबाग 5 के आसपास आएगा approach PE बहुत ज़्यादा है लेकिन इस sector में ये particular काम जो करता है इस sector में आपको बहुत ज़्यादा similar stock नहीं मिलेंगे इसलिए sector के PE के अनुसार compression करने के फाइदा उतना ज़्यादा नहीं है dividend की कमाई इस stock से नहीं होती है बांकि इस ratio ठीक ठाक है average return of capital employees 7% return of equity 5.5 आसपास sales जो पिछले 3 साल का 10% के आसपास stock में जो तेजी आया है वो देख सकते हैं ये एक range में चल रहा था 80-90 रुपिया के range में चल रहा था तो फिलाल यहाँ पे breakout मिल चुका है और अभी काफी upper के level पे trade कर रहा है अभी तक तेजी यहाँ पे खत्म नहीं हुआ है इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि अभी भी एक swing trading का मोका इस stock में हो सकता है और यह मेरी analysis है आप भी अपना analysis जरूर कर लेना और आपको सही लगे तो आप इसमें position बना सकते हैं फिलाल इसके numbers और भी देख लीजे बांकी के numbers देखिएगा पिछले 5 साल का sales growth around 80% पिछले 5 साल का profit growth is also around 80% net quantity ratio तो सिर्फ 0.5 का है company में death की problem बिल्कुल भी नहीं है tech ratio भी उतना खास नहीं है इसलिए यह stock मैं सिर्फ swing trade के purpose के लिए recommended किया वीडियो के शुरवात में super swing trade pick मैंने कहा है long term pick नहीं कहा है क्योंकि इसके कुछ fundamental ratio उतने खास नहीं है इसलिए long term के लिए उतना कुछ खास शावित नहीं हो सकता quarter result देखिएगा तो March का quarter result ठीक ठाक है next profit ठीक ठाक जनरेट हो चुका है और अपर से sales थोड़ा सा deep है पर market को देखते हुए industry को देखते हुए यह ठीक ठाक हो रहा है profit भी अच्छा जनरेट किया है अपर से interest paid on loan बट ज्यादा नहीं है और operating profit भी सही जनरेट किया है company ने तो यह stock कौन सा है दोस्तों तो यह PSU stock का नाम है ITI Limited आप article देख सकते हैं Telecom PSU यानि BSNL MTNL Core Department of Telecom से कहा गया है उनको मना किया गया है कि Chinese equipment 4G अपग्रेटिशन यूज ना करे तो इसके लिए यह रोक लगाया है तो इसके चलते ITI में क्यों हो रहा है दोस्तों तो ITI एक company है जो Telecom equipment manufacture करता है servicing देता है और अलग-अलग Telecom equipment rating भी करता है तो इसलिए दोस्तों Chinese equipment में रोक लगाया गया है BSNL MTNL को ITI का support लेना पड़ेगा और भी private sector का company है उनका support लेना पड़ेगा 4G से 5G network को upgrade करने के लिए तो इसलिए ITI के stock में भारी मातरा में तेजी देखने को हमें मिल रहा है इंडिया चाइना के मुटवेर में बोडर के मुटवेर में ये सब decision लिया गया है और सिर्फ इतना ही नहीं दोस्तों ITI ने partner किया है टेक महिंदरा के साथ वीडियो के सुरू में मैंने कहा कि तीन company कोशिज कर रही है कि इंडिया में 5G launch किया जाए रिलाइस इंडिस्टी एस्टेल लाइट टेकनोलिय साथ में टेक महिंदरा 5G equipment करना के कोशिज और टेक महिंदरा के साथ ITI ने डिल साइन किया है टाय अफ किया है 5G equipment के लिए तो इस वीडियो में यहीं तक नेक्स्ट वीडियो के लिए लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राब जरूर कर ले एस्टोक से रिलेटेड वीडियो लाते रहते हैं थैंक्यू सो मच